Hey everyone, welcome to my channel all fact learn. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले how the heart works, यानी कि हार्ट जो है यह कैसे काम करता है, कैसे हार्ट में वर्क्स होता है, कॉन्ट्रैक्शन, रिलैक्सेशन, यह प्रोसेस कैसी होती है, इस सब के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो इससे पहले जो हमने देखा था कि हार्ट की मॉर्फोलॉजी कैसी है, बाहरी स्ट्रक्चर जो है हार्ट का कैसा है, उसी के साथ हमने इंटरनल स्ट्रक्चर भी डिस्कस किया था, यानी कि हार्ट भीतर से कैसा है। आज हम देखेंगे हार्ट कैसे काम करता है। यह जो है हार्ट है जो कि एक हॉलो मस्कुलर ऑर्गन है जो कि ब्लड का पंपिंग करता है, बॉडी को ऑक्सीजनेटेड ब्लड देता है और बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेता है। अब यह जो पंपिंग है हार्ट का, यह दो स्टेप में होता है, एक कॉन्ट्रैक्शन और दूसरा रिलैक्सेशन। कॉन्ट्रैक्शन यानी कि क्या, systole, और रिलैक्सेशन यानी diastole. जब हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन होगा, आपको यह बात ध्यान रखनी है कि जब हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन होगा तब ब्लड जो है हार्ट से कहाँ जाएगा, बाहर जाएगा, हार्ट से बॉडी की तरफ जाएगा या फिर लंग्स की तरफ जाएगा। और जब रिलैक्सेशन होगा तो बॉडी से या फिर लंग्स से ब्लड जो है यह कहाँ आएगा, हार्ट के अंदर आएगा। यह दो प्रोसेस में, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में हार्ट का जो पंपिंग चलता है। तो यह फोर चेम्बर स्ट्रक्चर है हार्ट में, जिसमें दो नोड प्रेजेंट रहते हैं। यह है साइनो ऑरिकुलर नोड और यह है एवी नोड यानी कि ऑरियो वेंट्रिकुलर नोड। अब ये साइनो ऑरिकुलर नोड को पेसमेकर भी कहा जाता है। यह नोड का क्या काम है, यह जो है हार्ट में जो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रोसेस जो होती है, यह जो किसके माध्यम से होती है, यह साइनो ऑरिकुलर नोड और ऑरियो वेंट्रिकुलर नोड ही क्या करता है, इसके माध्यम से, यानी कि ऑरियो यह नोड ही क्या करता है, इस प्रोसेस को मेंटेन करता है। इस नोड के ही वजह से यह प्रोसेस होती है। यह जो है ऐसे नोड जो है, यह पूरे ये जो वॉल है, ऊपर की वॉल आप देख रहे हैं, इस वॉल में जो फैला हुआ होता है यह एसए नोड, और उसी के साथ इसका जो टच है वो एवी नोड के साथ भी रहता है। और एवी नोड से बंडल्स ऑफ हिस और परकिंजे फाइबर जो रहती है वो वेंट्रिकल्स, वेंट्रिकल्स के वॉल में भी अराइज रहती है। तो यह क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। जो साइनो ऑरिकुलर नोड रहता है वो इम्पल्स भेजता है ऑरियो वेंट्रिकुलर नोड को, और ऑरियो वेंट्रिकुलर नोड से इम्पल्स जो है यह bundles of His and Purkinje fibre conduct करके क्या कर लेते हैं, यह कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन को क्या कर लेते हैं, यह प्रोसेस को मेंटेन कर लेते हैं। यानी कि जो हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन जो होता है, इसके बीच में जो पॉज होता है, इसको मेंटेन करने का इस एसए नोड का काम है, ताकि यह जो प्रोसेस है कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन जो है यह एट अ टाइम नहीं हो जाए। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि ये जो ऑरिकल्स जब कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो वेंट्रिकल्स कैसे रहते हैं, रिलैक्स। या दूसरी बात आपको ध्यान में रखनी है कि जब ऑरिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे तब वेंट्रिकल्स किस पोजीशन में रहेंगे, रिलैक्स पोजीशन में रहेंगे। और जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ऑरिकल्स रिलैक्स पोजीशन में रहेंगे।
दोनों एट अ टाइम कॉन्टैक्ट यानी कि जो ऑरिकल्स और वेंट्रिकल्स दोनों एट अ टाइम कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। हालांकि यह जो दो ऑरिकल्स है एट अ टाइम कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और दो वेंट्रिकल भी एट अ टाइम कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, लेकिन ऑरिकल्स और वेंट्रिकल दोनों एट अ टाइम कभी कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। तो इसके बीच में जो एक पॉज आता है, फिर ऑरिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है और पॉज लेके फिर वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है। इस दोनों के बीच में जो पॉज है, यह यह पॉज जो है मेंटेन करने का काम एस ए नोड और एवी नोड का है। अब जो है सुपेरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा से ब्लड जो है राइट ऑरिकल में आता है। सुपेरियर वेना कावा जो है हमारे बॉडी के यानी कि हार्ट के जो ऊपर का पार्ट है, जैसे कि ब्रेन हम एग्जांपल के तौर पर लेते हैं, ऐसे ऊपर के पार्ट का जो ब्लड है यह सुपेरियर वेना कावा कलेक्ट करती है और इंफीरियर वेना कावा जो है यह ब्लड कलेक्ट करती है लोअर पार्ट्स यानी कि लेग्स में का होगा, ऐसा ब्लड जो कैरी करती है, इस पार्ट का जो ब्लड कैरी करती है वो कौन करती है, इंफीरियर वेना कावा करती है। और इसी के साथ यहाँ पर एक कोरोनरी वेन भी रहती है जो कि हार्ट की जो ये वॉल है, इस वॉल में का ब्लड जो है यह कोरोनरी वेन कलेक्ट करके डीऑक्सीजनेटेड पूरा ब्लड इस राइट ऑरिकल में लेके आती है। यह आप देख रहे हैं, यह है सुपेरियर वेना कावा, यह है इंफीरियर वेना कावा। यहाँ पर राइट ऑरिकल्स में ब्लड आ चुका है जिसे कि हम एट्रियम भी कहते हैं। फिर यहाँ पर क्या होगा, ऑरिकल का contraction होगा। जब ऑरिकल का contraction होगा तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, ऑरिकुलर systole कहा जाता है। और जब यह ऑरिकल का contraction होता है तो ब्लड जो रहता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, यह कहाँ चला जाता है, वेंट्रिकल्स की तरफ चला जाता है। वेंट्रिकल्स की तरफ यह चला जाता है इस ट्राइकस्पिड वॉल के माध्यम से। यहाँ पर एक ट्राइकस्पिड वॉल रहती है, इस वॉल के माध्यम से यहाँ पर राइट वेंट्रिकल में यह ब्लड आ जाता है। अब यह जो ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, यह जो प्रोसेस होती है इसे ऑरिकुलर systole कहते हैं। और यह जो प्रोसेस है 0.1 सेकंड में ही होती है। कितने, 0.1 सेकंड में। अब ब्लड यहाँ पर वेंट्रिकल में आ चुका है। अब यहाँ से ब्लड कहाँ जाएगा, सीधा जाएगा लंग्स की तरफ। अब ब्लड जाएगा इस मार्ग से यानी कि पल्मोनरी आर्टरी के माध्यम से लंग्स की तरफ जाएगा। अब ब्लड यहाँ से जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ब्लड यहाँ से राइट ऑरिकल में भी जा सकता है। तो यह ब्लड राइट ऑरिकल में वापस ना जाए इसलिए यहाँ पर ट्राइकस्पिड वॉल प्रेजेंट रहती है, जो क्या करती है यहाँ पर प्रिवेंट बैकफ्लो ब्लड, यानी कि ऑरिकल्स में ब्लड को वापस नहीं जाने देती। यह वॉल क्या हो जाती है, बंद हो जाती है जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पर जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ब्लड कहाँ जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी के माध्यम से लंग्स की तरफ चला जाएगा। अब राइट राइट वेंट्रिकल जब अब वेंट्रिकल के जो contraction है इसे क्या कहा जाता है, वेंट्रिकुलर systole कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे, वेंट्रिकुलर systole, जो है यह 0.3 सेकंड में होता है। कितने, 0.3 सेकंड में यह प्रोसेस होती है। इसे वेंट्रिकुलर contraction भी कहा जाता है।
तो फिर यहाँ से ब्लड जो है लंग्स में चला जाता है और लंग्स से ब्लड कहीं वापस ना आ जाए, इसलिए यहाँ पर भी एक वॉल प्रेजेंट रहती है जिसे कि हम सेमिलुनर वॉल कहते हैं। सेमिलुनर वॉल क्या करती है, ये जो आर्टरी में गया हुआ, पल्मोनरी आर्टरी में गया हुआ ब्लड कहीं वापस ना आ जाए, इसको क्या करती है, प्रिवेंट करती है। अब पल्मोनरी आर्टरी एक ऐसी आर्टरी है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। तो यह ब्लड गया ऑक्सीजन, यह जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड चला गया लंग्स की तरफ, और अब यह जो ब्लड है यह ऑक्सीजन लेता है और पल्मोनरी वेन जो है यहाँ पर आपको फोर पल्मोनरी वेन जो है आप देख पा रहे होंगे, यहाँ इस फोर पल्मोनरी वेन के माध्यम से जो है यहाँ पर ब्लड आता है। जब यह ब्लड यानी कि जब यहाँ पर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट हो रहे होते हैं तो उसी टाइम यहाँ पर क्या चल रहा होता है, ऑरिकल का रिलैक्सेशन चल रहा होता है। और ऑरिकल जो रिलैक्स हो रहा है इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, ऑरिकुलर diastole, यानी कि ऑरिकल्स क्या हो रहा है, रिलैक्स हो रहा है, इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, ऑरिकुलर diastole, जिसके लिए पूरा 0.7 सेकंड का टाइम लगता है। जो टोटल cardiac cycle है 0.8 सेकंड में होती है, यानी कि हमारी जो हार्ट की एक बीट है वो 0.8 सेकंड में होती है, और टोटल जो हमारी हार्ट बीट है वो वन मिनट में 75 टू 72 यानी कि 72 से 75 बीट तक होती है एक मिनट में। अब यहाँ पर जो रिलैक्सेशन हो रहा है इसे कहा जाता है ऑरिकुलर diastole. जो ब्लड है लंग्स से पल्मोनरी वेन के माध्यम से कहा आता है, ऑरिकल्स में आता है। अब यह जो पल्मोनरी वेन है यह एक ऐसी वेन है जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। यह फुल पल्मोनरी वेन जो है, पल्मोनरी वेन क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। फिर यहाँ पर क्या होता है, ऑरिकल्स का contraction होता है। जब यह ब्लड से फिल हो जाता है तो यहाँ पर फिर ऑरिकल्स का contraction होता है और contraction होकर ब्लड कहाँ चला जाता है, इस लेफ्ट वेंट्रिकल में बाइकस्पिड वॉल के माध्यम से। यहाँ पर माइट्रल वॉल जिसे हम बाइकस्पिड वॉल भी कह सकते हैं, इस बाइकस्पिड वॉल के माध्यम से ब्लड आता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। जब लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा होगा तब यहाँ पर क्या हो रहा होगा, धीरे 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 वेंट्रिकल का जो है यहाँ पर relaxation चल रहा होगा। जब वेंट्रिकल का relaxation हो रहा होगा तो ऑरिकल का contraction चल रहा होगा और contraction हो, होने की वजह से यहाँ पर जो है यहाँ का ब्लड यहाँ ट्रांसफ़र होगा और यहाँ ट्रांसफ़र होने की वजह से यहाँ पर ब्लड जो है इसके लिए जगह चाहिए, इसलिए यहाँ पर वेंट्रिकल का relaxation हो रहा होता है। और इस वेंट्रिकल के relaxation के प्रोसेस को ही कहा क्या कहा जाता है, वेंट्रिकुलर diastole कहा जाता है। वेंट्रिकल के relaxation को ही वेंट्रिकुलर diastole, जिसके लिए यहाँ पर कितना टाइम लगता है, 0.5 सेकंड में यह प्रोसेस होती है।
और जो यह जो वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन है यहाँ पर कितनी 0.3 सेकंड में यह प्रोसेस होती है। तो यह जो ब्लड है यह लेफ्ट वेंट्रिकल में आ गया है और यह जो ब्लड है अब कहाँ जाएगा, होल बॉडी की तरफ जाएगा। जब यह होल बॉडी की तरफ जाने के लिए जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ब्लड यहाँ से वापस इस ऑरिकल में भी जा सकता है, लेफ्ट ऑरिकल में। तो यह ब्लड ब्लड लेफ्ट ऑरिकल में ना चला जाए, इसलिए यहाँ पर एक बाइकस्पिड वॉल जो है यह क्या करती है, इसको प्रिवेंट करती है। यह जो है वॉल बंद हो जाती है और ब्लड सीधा यहाँ से इस वॉल के माध्यम से कहाँ चला जाता है, बॉडी की तरफ चला जाता है। जब कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है तो यह यह जो वॉल हो जाती है बंद। क्यों होती है यह वॉल बंद? कि जो हार्ट को यानी कि एओर्टा के माध्यम से जो ब्लड भेजा गया है बॉडी को, वो ब्लड कहीं वापस ना आ जाए, इसलिए यह वॉल क्या हो जाती है, बंद हो जाता है। तो यह रहा कंप्लीट स्ट्रक्चर। अब एक बात और बताना चाहता हूँ, यह जो दो ऑरिकल्स है एट अ टाइम कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और यह जो दो वेंट्रिकल्स है यह एट अ टाइम रिलैक्स होते हैं और यह यह जो दो ventricle at a time contract होते हैं तो उसी समय दोनों ऑरिकल्स क्या होंगे, एट अ टाइम रिलैक्स भी होंगे। तो उसी के साथ साथ यहाँ पर क्या होगा, दोनों वॉल भी क्या होंगे, एट अ टाइम ओपन और बंद होंगे। तो पहले जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल जो है एट अ टाइम बंद होंगे तो पहला जो साउंड हमें सुनाई देता है वो कैसा साउंड रहता है, लब, ऐसा साउंड हमें सुनाई देता है। और जब यहाँ से ब्लड यह दोनों वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, जब ब्लड यहाँ पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स की तरफ जाता है और इस वेंट्रिकल का ब्लड हार्ट यानी कि बॉडी की तरफ जाता है इस एओर्टा के माध्यम से, तब जो है यह ब्लड वापस ना आ जाए, इस एओर्टा में का ब्लड वापस ना आ जाए, इस पल्मोनरी आर्टरी का ब्लड वापस ना आ जाए, इसके लिए यहाँ पर जो सेमिलुनर वॉल प्रेजेंट रहती है यह सेमिलुनर वॉल बंद हो जाती है, तब यहाँ पर दूसरा साउंड सुनाई देता है डब। ऐसा लब डब लब डब ऐसे दो साउंड हमें हार्ट में देखने को मिलते हैं। तो यह रहा कंप्लीट फंक्शन यानी कि working of the heart, heart कैसे काम करता है, कैसे इसमें ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, इस सब के बारे में आप समझ गए होंगे। यह जो है हार्ट में कंपार्टमेंट प्रेजेंट रहते हैं। यह जो कंपार्टमेंट्स है मैंने इंटरनल स्ट्रक्चर में इसके बारे में भी डिस्कस किया है। ये जो कंपार्टमेंट है यह इसलिए रहते हैं क्योंकि ये जो है ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है कहीं मिक्स ना हो जाए, इसको बचाने के लिए यह कंपार्टमेंट इसमें प्रेजेंट रहते हैं, जिसे कि हम सेप्टम कहते हैं। ये जो है ऑरिकुलर सेप्टम और यह है वेंट्रिकुलर सेप्टम। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होंगी। ऐसी कई वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।